दोस्तों SBI clerk pre result के साथ साथ हम लोग RBI assistant main exam date को लेकर के हम लोग काफ़ी दिन से वेट कर रहे हैं। जैसे RBI assistant main की बात करें तो ये मार्च में होने वाला था, बट कोरोना वायरस की वजह से डिले हो गया। अब तक कोई नोटिस वगैरह नहीं आया कि कब तक एग्जाम होगा। आप में से बहुत सारे लोग पूछते रहते हैं कि सर RBI Assistant का जो मेन एग्जाम है कब तक होगा। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे ये एग्जाम जो है कब तक हो सकता है और जीए जो है और कंप्यूटर है इसमें आप कैसे फुल स्कोर कर सकते हैं उसके बारे में दोस्तों इस वीडियो में आप सबको बताने वाला हूँ। तो वीडियो दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। आप लोग अगर प्री क्वालिफाई कर लिए हैं RBI Assistant का और मेन का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप सबके लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को पूरा अच्छा से देखिए और जो मैं प्रोसेस बता रहा हूँ, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ स्टडी करने के लिए वैसे कीजिए। जी और कंप्यूटर हंड्रेड परसेंट आप स्कोर करेंगे अपने एग्जाम में। और लास्ट में बात करेंगे दोस्तों कि एग्जाम का डेट जो है कब तक हो सकता है, एकदम वो आपको एक परफेक्ट डेट डेट बताऊँगा जिसमें आपका जो है एग्जाम हो, हो सकता है, उसके बारे में एकदम हंड्रेड परसेंट पॉसिबिलिटी रहेगा। दोस्तों आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए। और दोस्तों एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको देना मैं भूल गया था। सुबह से जो सर का लेक्चर जो बी बिहारी सर का जो लेक्चर जो शेड्यूल था आज एक बजे, वो लेक्चर दोस्तों टेक्निकल इशू की वजह से नहीं हो पाया है। मैं तो पूना महाराष्ट्र में रहता हूँ और सर पटना बिहार में रहते हैं। तो दोस्तों थोड़ा उनको यूट्यूब पर कैसे लाइव आना है ये चीज़ें तो सर को थोड़ा सा नहीं जमा। तो आने वाले टाइम में सर का जो है क्लासेस होगा। और आप लोग पूछ रहे थे कि सर का क्लासेस नहीं आया तो उन्होंने ट्राई किया बट वो नहीं हो पाया। बट आप लोग आने वाले टाइम में जल्दी ही आप सबको आप सबको सर का लेक्चर आपको देखने को मिलेगा, रीजनिंग का और मैथ का। दोस्तों बात करते हैं इसमें सबसे पहले दोस्तों आपको आप रीजनिंग और इंग्लिश और आपका न्यूमेरिकल एबिलिटी तो आप पढ़ रहे हो अच्छे से। हम इस वीडियो में बात करेंगे आपका इसमें जो आपका General Awareness है और कंप्यूटर, यानी दोस्तों आप General Awareness चालीस क्वेश्चन है और चालीस मार्क्स का है, इसमें आपको ट्वेंटी फाइव मिनट मिलेगा। उसके बाद कंप्यूटर को जो चालीस क्वेश्चन है चालीस मार्क्स, यानी दोस्तों आप अस्सी में अस्सी अपने को टारगेट करना है स्कोर करने के लिए। तो अस्सी में कैसे अस्सी स्कोर कर सकते हैं उसके बारे में दोस्तों आपको बताता हूँ। सबसे पहले कंप्यूटर के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। देखिए कंप्यूटर चालीस क्वेश्चन चालीस मार्क्स, कंप्यूटर का आपको सबसे बेसिक जो नॉलेज है वो होना चाहिए। कंप्यूटर का फंक्शन क्या है, कंप्यूटर का जो हिस्ट्री है वो सब आपको पता होना चाहिए। और मैं आप सबको एडवाइस करूंगा कि आप लोग क्या कीजिए, प्रीवियस में जो भी एग्ज़ाम हुआ था, सत्रह में एग्ज़ाम हुआ था, उसके पहले सोलह में एग्ज़ाम हुआ था, उसका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन निकाल लीजिए और उसको प्रिंट करके उसको पढ़िए, क्योंकि बहुत सारे कंप्यूटर के क्वेश्चन होते हैं वो आपके रिपीटेशन होता है। और एक और आपको एडवाइस करूंगा कि जो आरआरबी का एग्ज़ाम हुआ था, आरआरबी का जो क्वेश्चन है उसको भी आप क्या कीजिए, ये कीजिए, मीन्स आपको उसको पढ़िए, उससे आपको बेनिफिट मिलेगा। और बेसिक जो नॉलेज है कंप्यूटर का वो तो आप आ, कर लीजिए, और आपका लूसेंट के बुक से जो कंप्यूटर के जितने सारे चैप्टर हैं वो सब आप कर लीजिए। और आप आपके एग्जाम में अगर आपने बेसिक पार्ट कर लिया और थोड़ा सा एडवांस लेवल कर लिया तो आप आसानी से चालीस में चालीस स्कोर कर सकते हो। कंप्यूटर से आपको उतना हार्ड लेवल का क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा।
मेन बात है दोस्तों, आपकी बेसिक जो है कंसेप्ट थोड़ी सी आपको आनी चाहिए, तो आप आराम से जो है वो अच्छे स्कोर कर सकते हैं। और प्रीवियस ईयर का जो पेपर है, मैं आप सबको बोलूँगा कि आप उसको ज़रूर जाके कीजिए, उससे आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। मैं भी वही कर रहा हूँ, तो आप करो जा करके, काफ़ी आपको बेनिफिट मिलेगा। दूसरी बात है दोस्तों General Awareness. General Awareness में आपको 40 क्वेश्चन दोस्तों, 40 मार्क्स आपको लाना ही है किसी हालत में। ये बहुत आसान है, आप आसानी से कर सकते हो। इसके लिए दोस्तों आप सबको मैंने हमेशा गाइड करता रहता हूँ कि आपको GA कैसे पढ़ना चाहिए। आपको क्या करना है दोस्तों, आपको सिक्स मंथ तक आपको पढ़ना है। अभी तो एग्जाम डिले हो गया, तो अभी आपको जब तक एग्जाम होगा, यानी मैं आगे डिस्कस करूंगा, तो आपको छः महीने का टारगेट करना है। यानी आपको एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ कि अगस्त के लास्ट में एग्जाम हो रहा है, तो आपको सिक्स मंथ तक कवर करना है, यानी आपको अगस्त तक करना है और आप जोड़ लो पीछे सिक्स मंथ तक आपको करना है। क्योंकि जो एग्जाम जो था मार्च में था वो तो डिले हो गया, तो हो सकता है कि अभी जो ये जो आपका मार्च हो गया, अप्रैल हो गया, मई हो गया, जून हो गया, जुलाई का, इसी बीच से आपको क्वेश्चन पूछेगा। तो आपको सिक्स मंथ का करना है। आपको मान के चलना है कि अगस्त के लास्ट में आपका एग्जाम होगा और उसके अनुसार से आपको सिक्स मंथ का करना है। फोर मंथ का आपको अच्छे से करना है और टू मंथ जो है आपको उसमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे मैं Affairs Cloud का PDF को जो बताया हूँ उसमें आपका हंड्रेड टॉप बेस्ड क्वेश्चन है और पॉकेट PDF, उतना आपने कर लिया तो आप हंड्रेड परसेंट जो है एग्जाम में स्कोर करेंगे। और क्या क्या पढ़ना है उससे रिलेटेड ऑलरेडी मैं वीडियो बनाया था, कौन से टॉपिक पर आपको ज़्यादा ध्यान देना है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो उसको आप एक बार जा करके जरूर देख लेना। दोस्तों अब बात करते हैं मेन एग्जाम के डेट के बारे में। देखिए मैं आपको इंपॉर्टेंट बातें हैं जो बताने वाला हूं। आपका डेफिनेटली जो है इसी डेट में आपका एग्जाम, इसी के आसपास में आपका एग्जाम होगा। जैसे मैंने आपको बताया दोस्तों कि मार्च में एग्जाम था वो नहीं हो पाया। अभी दोस्तों कोरोना वायरस का केस जो है कहीं बढ़ रहा है, कहीं कम हो रहा है, यानी आपका जो है कुछ मुंबई की बात करें तो वहाँ पर धीरे धीरे कंट्रोल हो रहा है, यानी और भी बड़े बड़े जो इंडिया के सिटी है वहाँ पर धीरे धीरे जो केस है आने वाले टाइम में, यानी ये जो मंथ चल रहा है जुलाई के लास्ट तक ना बहुत कम होने वाला है। यानी आपका अगस्त में जो दोस्तों, अगस्त के लास्ट में, अगस्त के लास्ट में दोस्तों आपका एग्जाम जो है आपका डेफिनेटली होगा। मैं क्यों बता रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि RBI का जो दो पोस्ट था, DSIM का 2019 का जो एग्जाम हुआ था उसका जो एग्जाम जो है इंटरव्यू शेड्यूल है अगस्त 5 से स्टार्ट हो रहा है दिल्ली का और 22 अगस्त तक चलने वाला है। उसका नोटिस भी कुछ दिन पहले आया था। अब मुंबई वाला जो है आपका 25 अगस्त को है। उसके बाद दूसरा जो पोस्ट था DEPR का, उसका भी अगस्त 21 को है। यानी आपको अगस्त के लास्ट तक दोस्तों आपका इसका जो है एग्जाम, आपको डेफिनेटली इसका एग्जाम शेड्यूल रहेगा। मैंने बहुत सारे वीडियो में आप सबको बताया है कि जो है आई वन डिजिटल जो अपना एग्जाम कंडक्ट करवाता है वो सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म को मेंटेन करके और एग्जाम कंडक्ट करवाने के लिए एकदम रेडी है। सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से उसको नोटिस आना है, उसको लेटर आना है एग्जाम को लेकर के, वो बाकी है। यानी आपका अगस्त के लास्ट में दोस्तों आपको RBI Assistant का एग्जाम होगा, क्योंकि इसमें ज़्यादा सीट नहीं था, नाइन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स ही सीट था, तो इसका टेन परसेंट आप मिला लो, यानी नौ से दस हज़ार के आसपास में, नौ हज़ार के आसपास में कैंडिडेट होंगे। तो आपको इसके एग्जाम के लिए एकदम रेडी रहना है, अच्छे से प्रिपरेशन करना है। कंप्यूटर का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन मैंने बताया, और आपको इसके लिए करंट अफेयर के लिए आपको Affairs Cloud का PDF से आपको पढ़ना ही है, पढ़ना ही है। यहाँ से आपके हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछेंगे। इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। और आपको उसमें क्या करना है, पॉकेट PDF और 100 क्वेश्चन आंसर का सेट आपको करना है। उसके बाद दोस्तों आपका जो बैंकिंग और इकोनॉमिक्स से न्यूज है उसको करना है। यानी आपने उतना कर लिया तो आप 100% अपने एग्जाम में स्कोर करोगे। आप देख सकते हो यहाँ पर 14 से 19 का डाटा है, कितने लोगों ने फॉलो किया है। वो one of the best sources है। इसको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ। आप कोई भी बैंकिंग इंश्योरेंस का प्रिपरेशन कर रहे हो तो इसको जा करके सब्सक्राइब कर लो। वन ईयर का सब्सक्रिप्शन चार्जेस जो है थ्री हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ है और आपको टेन परसेंट डिस्काउंट भी चल रहा है चल रहा है अभी। तो आप जा करके उसका लाभ उठाइए और आप हंड्रेड परसेंट अपने एग्जाम में अच्छे स्कोर कर सकते हैं। यहाँ से पढ़िए, जो मैंने प्रोसेस बताया दोस्तों उसको फॉलो कीजिए, आपको डेफिनेटली एग्जाम में हंड्रेड परसेंट स्कोर होंगे। और चैनल से बने रहिए। आप सबको मैं कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होता है तो मैं आप सबको प्रोवाइड करता हूँ। और आप सबके लिए आपको जो स्टडी मटेरियल है मैं फ्री ऑफ कॉस्ट जल्दी ही आपको सभी सब्जेक्ट का मैं प्रोवाइड कराने वाला हूँ। ओके दोस्तों, thank you so much, God bless you.